नमस्क्राइब दोस्तों मैं हूँ बर्ण कुमार और आज मैं आपको बीना कोडिंग का जो एपस बनाना सिखा रहा हूं उसी पर एक वीडियो बनाने जानों कि आप परमीशन नेम खुद से कैसे एपसे ही निकाल सकते हैं पीचलियो मैं नहीं आपको परिशन कोशक बलोग कि बताया था परमीशन कोशक नेम आपको लिए लिए कि कि سंञे होगा तो मैं रहा कि 1-2 दिन पीजी रहा बप साइट पर जब मैं लिए बैठ था तो मुझे लगा कि साथ website पर अगर मैं लीक भी दो पोस्ट तो आप लोग confused हो जाएंगे हो सकता है कि आप permission को गलत यूज़ कर लें तो वह इसलिए क्योंकि एक ही component में आपको अलग-अलग permission मांगने की जुवत पर सकती है माल जैसे कि download के लिए अगर हम लोग storage का permission माएंगे तो storage का permission के लिए भी आपको दो permission मांगने की जुवत पर सकती है पहला read के लिए एक अलग permission name होता है write के लिए एक अलग permission name होता है और मैं आपको बता दूँ कि जिसका जुरत हो उसी का permission मांग सकते हैं आप extra permission आप user से नहीं मांग सकते हैं गूगल इसके सकत खिलाब है permission से डिलेटर तो वह बहुत ही स्ट्रीक है तो इसलिए मैंने सोचा अगर आप गलत permission मांग लेते हैं या extra कुछ भी permission मांग लेते हैं और आपका ना जाने क्या पता Google आपके apps को प्ले स्टोर से सस्पेंड ही कर दें तो इसलिए मैंने सुचा क्यों ना ऐसा मैं एक वीडियो ही बना लूँ जिससे आप यह जान सकी कि जो आप बलोग के सरी कंपोनेंट यूज कर रहे हैं उसका जो जिस तरह से आप उसको यूज कर रहे हैं उसके लिए क्या पर मिशन नेम होना चाहिए तो आप खुदी जान सकते कोई बड़ी बात है ना या चली कंप्यूटर पर चलते हैं और देख लेते हैं वैसे मैं आपको बता दू कि जो हमा गलतु है मारा कोड्यार का जो पर्म्यसन रेम आस्क पर्मीसन वाली बोलाैयो कुछ चाही समार्ट है अगर आप कुछ भी गलत पर बीकमे ने मांग रहे जो आपने यूज ही नहीं किया है तो वह एक इरन मैसेज सो कड़ा देगा रिजर से पर मिसन नहीं मांगेगा फिर भी इरन मैसेज हो जाने के बाद अच्छा नहीं लगता है एक गलत इंपरेशन परता है हमारे एपस पर इसके अलावा क्या पता प्ले स्टोर देख ले कि यह तो बीना मतलब के पर मिसन मागने को सिस कर रहा है और आपके एपस या पले स्टोर पर एक स्ट्राइक ही देदे तो चलिए कंप्यूटर पर चलते जान लेते कि आप जो कंपोनेंट जिस तरह से यूज कर रहे हैं उसके लिए क्या पर मिसन नेम होना इसे ही बटन वन के लिए को होगा कैमरा का यह अब देख सकते हैं कैमरा में आप फोटो भी ले सकते हैं इसके फ्रेस लाइट को भी आप यूज कर सकते हैं या फोटो लेने के बाद क्या होना चाहिए या सेब होगा या क्या होगा वो भी आप कराना वो भी आप करा सकते है तो आप जिस चीज़ बॉलाउठ का यूज़ करना चाहते हैं आप अपने आप्स में वैसा यूज EOKAL. मालेजी मैं सिर्फ फोटो लेना चाहता हूं बस और कुछ ना करेगे हैं. तो उसके बाद आपको जैसा block करना चाहते हैं वैसा design पहले कर ले उसके बाद जैसे ही उसके बाद skin 1 में ही आपको एक permission का दो block मिल जाता है permission accept होने क्या होना चाहिए, permission denied होने के बाद क्या होना चाहिए तब दोनों में से किसी भी block में आप देखेंगे कि permission name यहाँ से आप ले सकते हैं तो चलिए फिलाल में जब कोई users एक permission को denied कर दे, accept ना करे तब यह level 1 की text में permission name लिख दे अब माल लिजए यहाँ पे 2 से ज़्यादा permission लिखना हो तो बस joint का मैं कर लेता हूँ use और सबसे पहले level 1 की text में जो भी text रहेगा उसको लिखेगा उसका permission name लिखेगा और चलिए बीच में मैं new line के लिए backspace in का use कर लेता हूँ और एक काम और करता हूँ level 1 की जो text है पहले से उसको मैं कर लेता हूँ delete उसका चलिए एक दो और permission वाले component को मैं कर लेता हूँ use चलिए जैसे की phone calls और phone calls में बहुत सारे चीज का use होता है यहाँ पर मैं सिर्फ make a call का use कर लेता हूँ button 1 किलिक होने पर या चलिए एक और button ही मैं ले लेता हूँ button 2 किलिक होने पर इसको export का कि अपने mobile में install करके open करके देख लिजिए कि open मैंने not allowed के लिए set के रदा दिने कर देता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो permission आ चुका है राइट external storage अब उसके बाद आया था या call के लिए तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ चुके होंगे पर्मिशन निम को कैसे find करते हैं कैसा निकालते हैं वैसे मैं चाहता था अपने website पर पोस्ट लिग कर भी आप लोग को बता सकता था था थोड़ा मड़ा मेरा वी website का फायदा हो जाता वहां traffic बढ़ जाता है लेकिन मैंने चलिए separate video ही बना लेता हूं अगर बीडियो अच्छी लएक तो लाइक कर देगा इस तरह के वीडियो के लिए हमाई चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कि तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को भी दवात दिजेगा अगर आपने सब्सक्राइब कर लेता मिलते हैं न